हे गाइज, मेरा नाम देवबिंद और आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल Tech Dev में स्वागत है। तो दोस्तों, ये है माइक्रोसॉफ्ट access का ट्यूटोरियल नंबर टू। अगर आप अभी तक ट्यूटोरियल नंबर वन नहीं देखें तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पे भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस access software को स्टार्ट करना बताया था और इस वीडियो में मैं आप लोगों को माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस access में न्यू database क्रिएट करना और टेबल क्रिएट करना बताऊंगा। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको अपना MS Access software open करना है। इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड से Windows plus R button press करना है और इसको प्रेस करने के बाद आपका रन का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है ms access. आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन पे भी टाइप होगा, आप उसको भी देखकर टाइप कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे टाइप किया ms access. इसके बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा ओके का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा माइक्रोसॉफ्ट access का सॉफ्टवेयर ओपन हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे कोई भी पेज दिखाई नहीं दे रहा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अगर आपको अपना फाइल क्रिएट करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा आपके अपने फाइल मेनू में, या तो आप चाहें तो यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। ओके, आप चाहें तो यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं, या तो आप चाहें तो यहाँ पे फाइल में जाकर न्यू पे भी क्लिक कर सकते हैं, जिसका शॉर्टकट की आपको मिलेगा कंट्रोल प्लस एन बटन, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सॉफ्टवेयर के राइट साइड में आपका न्यू फाइल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे टाइप है ब्लैंक database, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका फाइल न्यू database का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपसे यहाँ पे पूछेगा आपके फाइल का नाम, तो मैंने अपने database फाइल का नाम टाइप किया डी बी फाइव। इसके बाद नीचे यहाँ पे टाइप है सेव एज टाइप, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस access database. इसके बाद आपको अपने फाइल का लोकेशन करना है सेलेक्ट, तो मैंने अपने फाइल का लोकेशन किया डेस्कटॉप, और डेस्कटॉप लेने के बाद आपको राइट साइड में एक बटन मिलेगा क्रिएट का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा database का डायलॉग बॉक्स था ये ओपन हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके राइट साइड में आपको यहाँ पे मिलेगा मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन, तो आप इन सभी का यूज भी आप यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं। ओके, अगर आप मिनिमाइज बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो आपका database का डायलॉग बॉक्स है ये मिनिमाइज हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा इसमें मैक्सिमाइज का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप इसको फुल स्क्रीन में कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, उस पर क्लिक करने के बाद ये जो मेरा database का डायलॉग बॉक्स था ये फुल स्क्रीन में कन्वर्ट हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद अगर आपको इसको छोटा करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा रीस्टोर विंडो का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। ओके, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक किया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे database का डायलॉग बॉक्स फिर से छोटा हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा क्लोज का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने database के डायलॉग बॉक्स को क्लोज कर सकते हैं। ओके, इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप है डी बी फाइव, क्योंकि मैंने अपना फाइल का नाम चेंज नहीं किया था इसलिए यहाँ पे सेव हो गया डी बी फाइव के नाम से। ओके, तो जो आपका माइक्रोसॉफ्ट access 2003 software है इसका एक्सटेंशन डॉट एम डी बी है और जो आपका और जो आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस access 2007, 2010, 2013 और 2016 है, इन सभी का एक्सटेंशन आपको मिलेगा dot A double C D B. आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पे भी दिखाई देगा, आप चाहें तो इसको टाइप भी कर सकते हैं। ओके, इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा ऑब्जेक्ट, तो जो आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस access 2003 software है इसके अंदर आपको सात ऑब्जेक्ट मिलेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं इन सभी का नाम यहाँ पे टाइप है टेबल्स, इसके बाद query, form, report, pages, macros and modules आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आज की इस वीडियो में हम लोग टेबल ऑब्जेक्ट का यूज करना सीखेंगे। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया टेबल ऑब्जेक्ट के ऊपर और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इसमें तीन ऑप्शन मिलेंगे। फर्स्ट आपको मिलेगा create table in design view, इसके बाद सेकंड आपको मिलेगा create table by using wizard, इसके बाद आपको नेक्स्ट और लास्ट मिलेगा create table by entering data. Okay, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट में टाइप है create table in design view, तो आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है, या तो आप चाहें तो यहाँ पे एक बार क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप है ओपन, तो आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ओपन के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका टेबल वन का एक टेबल ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अंदर आपको थ्री कॉलम्स मिलेंगे। फर्स्ट आपको मिलेगा फील्ड नेम का, इसके बाद सेकंड आपको मिलेगा डेटा टाइप का, इसके बाद आपको थर्ड मिलेगा डिस्क्रिप्शन का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे फील्ड नेम वाले बॉक्स में क्लिक किया और इसके अंदर क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया फर्स्ट नेम। ओके, मैंने यहाँ पे टाइप किया फर्स्ट नेम। इसके बाद यहाँ पे टाइप है डेटा टाइप, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो गया टेक्स्ट। ओके, तो जो आपका फर्स्ट नेम है इसको हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट में टाइप करेंगे, इसलिए आपको यहाँ पे डेटा टाइप में टेक्स्ट रहने देना है। ओके, इसके बाद आपको नेक्स्ट सेल में क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया लास्ट नेम। ओके, मैंने यहाँ पे टाइप किया लास्ट नेम। इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप हो गया ऑटोमेटिकली टेक्स्ट। तो जो आपका लास्ट नेम है इसको भी हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट में टाइप करेंगे, इसलिए यहाँ पे सेलेक्ट आपका होगा टेक्स्ट। इसके बाद आपको नेक्स्ट सेल में क्लिक करना है। इसके बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया मोबाइल नंबर। ओके, इसके बाद आपको फिर से डेटा टाइप वाले सेल में क्लिक करना है और इसके अंदर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गया टेक्स्ट। लेकिन जो आपका मोबाइल नंबर है ये हमेशा नंबर में होता है, इसलिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेलेक्टर का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे नंबर सेलेक्ट करना है, क्योंकि मुझे यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर नंबर में टाइप करना है, इसलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा नंबर। ओके, इसके बाद आपको नेक्स्ट सेल में क्लिक करना है और नेक्स्ट सेल में क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया email आईडी। ओके, मैंने यहाँ पे टाइप किया email आईडी। इसके बाद मैंने यहाँ पे क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डेटा टाइप में आ गया टेक्स्ट। ओके, तो जो आपका email आईडी है ये टेक्स्ट और नंबर दोनों में रहता है, इसलिए यहाँ पे आपको टेक्स्ट सेलेक्ट करना है। ओके, इसके बाद आपको ये सब टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा क्लोज का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप चाहें तो यहाँ पे टॉप साइड में सेव ऑप्शन के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे सेव ऑप्शन के ऊपर ही क्लिक कर दिया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा सेव एज का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। इसके बाद आपसे यहाँ पे पूछेगा आपके टेबल का नाम, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया माई पर्सनल डाटा। ओके, मैंने यहाँ पे टाइप किया माई पर्सनल डाटा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा ओके का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे यस बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा टेबल एक क्रिएट हो गया माई पर्सनल डाटा के नाम से, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, टेबल को क्रिएट करने के बाद आपको अपने टेबल के ऊपर डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद आपका टेबल ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइटल में टाइप है माई पर्सनल डाटा। इसके बाद यहाँ पे टाइप है फर्स्ट नेम, इसके बाद लास्ट नेम, इसके बाद मोबाइल नंबर और लास्ट में आपको मिलेगा email आईडी और फर्स्ट में आपको यहाँ पे मिलेगा आईडी जिसमें आपका सीरियल नंबर दिखाई देगा। ओके, तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट नेम में टाइप कर दिया देव, इसके बाद मैंने लास्ट नेम में टाइप किया बिंद। इसके बाद मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर में यहाँ पे कोई भी मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर टाइप कर दिया। ओके, तो मैंने यहाँ पे कोई भी नंबर टाइप किया और नंबर को टाइप करने के बाद आपको ईमेल आईडी वाले सेल में क्लिक करना है और इसमें क्लिक करने के बाद आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप करना है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना टेबल फिलअप कर दिया। इसके बाद आपको अपना नेक्स्ट नाम टाइप करने के लिए आपको नेक्स्ट सेल में क्लिक करना है और इसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कोई भी नाम टाइप करना है और नाम टाइप करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे ऑटोमेटिकली एक रो इंक्रीज हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे टाइप किया फर्स्ट नेम में राम, इसके बाद मैंने यहाँ पे नेक्स्ट वाले में टाइप कर दिया बिंद। इसके बाद मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर में यहाँ पे मैंने कोई भी मोबाइल नंबर टाइप किया, जैसे कि यहाँ पे मैंने टू टू कर दिया। इसके बाद मैंने ईमेल आईडी में ईमेल आईडी टाइप कर दिया। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने टेबल में दो नाम की एंट्री कर दिया। अगर आपको नेक्स्ट नाम टाइप करना है तो आप यहाँ पे नेक्स्ट सेल में क्लिक करके आप अपना नेक्स्ट नाम टाइप कर सकते हैं। ओके, नाम को टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा क्लोज का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस access करके, और इसमें आपको तीन बटन मिलेगा। फर्स्ट आपको मिलेगा यस का, इसके बाद आपको नेक्स्ट मिलेगा नो का, और आपको यहाँ पे लास्ट में मिलेगा कैंसिल का बटन, जिससे आप अपने इस बॉक्स को कैंसिल कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप है नो, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने फाइल को डिस्कार्ड कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा यस का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने फाइल को सेव कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे यस बटन के ऊपर क्लिक किया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा टेबल था वो यहाँ पे सेव हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अगर आपको इसको ओपन करके देखना है तो आप यहाँ पे डबल क्लिक करिए और डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा डेटा यहाँ पे पुट था वो यहाँ पे अभी भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने यहाँ पे क्लोज बटन के ऊपर क्लिक कर दिया। ओके, तो अगर आप अपने टेबल को फिर से एडिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डबल क्लिक करके एडिट इसको कर सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा create table and design view option. इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा इसमें create table by using wizard का, तो आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका टेबल विजार्ड का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको इसमें दो कैटेगरी मिलेगा। फर्स्ट आपको इसमें मिलेगा बिजनेस का, इसके बाद आपको सेकंड मिलेगा पर्सनल का। ओके, तो मैंने यहाँ पे पर्सनल के ऊपर क्लिक किया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे राइट साइड में कुछ सिंपल्स के फील्ड मिलेंगे जिसमें से आप अपना सिंपल सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट नेम के ऊपर क्लिक किया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे सिंगल एरो के ऊपर क्लिक कर दिया। ओके, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं वनली मेरा यहाँ पे फर्स्ट नेम इंसर्ट हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे लास्ट नेम के ऊपर क्लिक किया, इसके बाद मैंने फिर से यहाँ पे एड वाले बटन के ऊपर क्लिक किया। इसके बाद मैंने यहाँ पे अपना एड्रेस सेलेक्ट किया। इसके बाद मैंने फिर से ऐड के ऊपर क्लिक किया। इसके बाद मैंने अपने सिटी को ऐड किया। इसके बाद मैंने यहाँ पे अपने स्टेट को ऐड कर लिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने यहाँ पे कर लिया अपना कंट्री, और कंट्री को सेलेक्ट करने के बाद आपको और भी यहाँ पे कुछ सेलेक्ट करना है तो आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे एक बटन मिलेगा नेक्स्ट का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे टाइप है what do you do want to name your table. Okay, तो आप अपने टेबल का जो कुछ भी नाम टाइप करना चाहते हैं आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया माई पर्सनल डेटा टू। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा नेक्स्ट का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट स्टेप ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको लास्ट में एक बटन मिलेगा फिनिश का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका टेबल क्रिएट हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा टेबल क्रिएट हो गया माई पर्सनल डेटा टू के नाम से, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको फिर से इसको फिलअप करना है। तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट नेम के ऊपर क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया अपना नाम। तो मैंने यहाँ पे टाइप किया देव, और देव टाइप करने के बाद मैंने यहाँ पे लास्ट नेम में टाइप कर दिया बिंद। इसके बाद मैंने यहाँ पे एड्रेस में यहाँ पे टाइप कर दिया सादियाबाद। इसके बाद मैंने यहाँ पे सिटी में टाइप कर दिया अपना सिटी, जैसे कि मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया जी जेड पी। इसके बाद मैंने अपना स्टेट यहाँ पे टाइप कर दिया यूपी। इसके बाद आपको नेक्स्ट मिलेगा इसमें कंट्री का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपना कंट्री टाइप कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया इंडिया। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने टेबल को फिलअप कर लिया। इसके बाद आपको नेक्स्ट नाम टाइप करने के लिए आपको नेक्स्ट सेल में क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम टाइप कर देना है। ओके, नाम को टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा क्लोज का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका माई पर्सनल डाटा टू का डायलॉग बॉक्स क्लोज हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा फाइल यहाँ पे सेव है माई पर्सनल डाटा टू के नाम से, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, आप चाहें तो इसको देखने के लिए आप यहाँ पे डबल क्लिक कर सकते हैं। डबल क्लिक करने के बाद आपका टेबल फिर से ओपन हो जाएगा और आप इसको डायरेक्टली यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं। ओके, अगर आपको यहाँ पे नेक्स्ट कोई नाम टाइप करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपना नेक्स्ट नाम भी टाइप कर सकते हैं। ओके, इसके बाद राइट साइड में आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा क्लोज का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका ये फाइल क्लोज हो जाएगा। ओके, तो ये था हमारा create table by using wizard option. इसके बाद आपको नेक्स्ट और लास्ट ऑप्शन मिलेगा इसमें create table by entering data, तो आपको इसके ऊपर डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करने के बाद आपके टेबल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं सभी कॉलम का नाम फील्ड वन, फील्ड टू, फील्ड थ्री और फील्ड फोर के नाम से दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आपको किसी एक फील्ड के ऊपर क्लिक करना है और फील्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इसके ऊपर राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा रीनेम कॉलम का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका कॉलम रीनेम हो जाएगा। इसके बाद आपको इसमें जो कुछ भी टाइप करना है आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया फर्स्ट नेम। ओके, तो मैंने यहाँ पे टाइप किया फर्स्ट नेम। इसके बाद मैंने फील्ड टू के ऊपर राइट क्लिक किया और राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा रीनेम कॉलम का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका कॉलम रीनेम हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना नेक्स्ट हेडर टाइप करना है, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया लास्ट नेम। ओके, मैंने यहाँ पे टाइप किया लास्ट नेम। इसके बाद आपको नेक्स्ट मिलेगा फील्ड नंबर थ्री, तो आप चाहें तो यहाँ पे राइट क्लिक भी कर सकते हैं या तो आप चाहें तो इस पर डबल क्लिक भी कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे डबल क्लिक किया और डबल क्लिक करने के बाद भी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा फील्ड है ये यहाँ पे रीनेम हो गया। इसके बाद आपको इसमें जो कुछ भी टाइप करना है आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया एड्रेस। ओके, मैंने यहाँ पे टाइप किया एड्रेस। इसके बाद मैंने यहाँ पे फील्ड फोर के ऊपर डबल क्लिक किया और डबल क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया सिटी। इसके बाद मैंने यहाँ पे फील्ड फाइव के ऊपर डबल क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया स्टेट। इसके बाद मैंने यहाँ पे फील्ड सिक्स के ऊपर डबल क्लिक किया और इसमें मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया कंट्री। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे फील्ड सेवन एट नाइन टेन में आपको जो कुछ भी टाइप करना है आप यहाँ पे डबल क्लिक करके टाइप कर सकते हैं। ओके, अगर आपको नया कॉलम इंसर्ट करना है तो उसके लिए आपको किसी एक कॉलम के ऊपर राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट कॉलम करके, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं। ओके, अगर आप अपने कॉलम को डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा डिलीट कॉलम का, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने कॉलम को डिलीट कर सकते हैं। ओके, तो मैंने अपने कॉलम को यहाँ पे डिलीट कर दिया, तो मैंने क्लिक किया डिलीट कॉलम के ऊपर। इसके बाद आपको यहाँ पे यस के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका एक कॉलम डिलीट हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने यहाँ पे फील्ड एट के ऊपर राइट क्लिक किया। इसके बाद आपको नीचे यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा डिलीट कॉलम का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यस बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट फील्ड के ऊपर राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको डिलीट कॉलम के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यस कर देना है। ओके, तो इस तरह आप यहाँ पे राइट क्लिक करके आप डिलीट कॉलम के ऊपर क्लिक करके आप अपना कॉलम डिलीट कर सकते हैं। ओके, कॉलम को डिलीट करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सेव का, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पे पूछेगा आपके टेबल का नाम, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया माई पर्सनल डेटा थ्री। ओके, मैंने यहाँ पे टाइप किया माई पर्सनल डेटा थ्री। इसके बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा ओके का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे यस बटन के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं माई पर्सनल डेटा थ्री का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको इसको यहाँ पे फिलअप करना है। तो यहाँ पे टाइप है फर्स्ट नेम, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे अपना नाम टाइप कर दिया देव। इसके बाद मैंने यहाँ पे अपना लास्ट नेम टाइप कर दिया बिंद। इसके बाद मैंने यहाँ पे अपना एड्रेस टाइप कर दिया सादियाबाद। इसके बाद मैंने अपना सिटी यहाँ पे टाइप कर दिया जी जेड पी। इसके बाद मैंने यहाँ पे अपना स्टेट टाइप किया यूपी। इसके बाद आपको लास्ट में यहाँ पे मिलेगा आपका कंट्री, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया इंडिया। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने टेबल को फिलअप कर दिया। इसके बाद अगर आपको नेक्स्ट नाम टाइप करना है तो आप यहाँ पे इस सेल में क्लिक करके आप अपना नेक्स्ट नाम भी टाइप कर सकते हैं। ओके, और नाम को टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा क्लोज का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका ये डायलॉग बॉक्स क्लोज हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे फाइल सेव हो गया माई पर्सनल डेटा थ्री के नाम से। तो आप चाहें तो इस पर डबल क्लिक करके भी इसको आप ओपन कर सकते हैं। तो मैंने इसके ऊपर डबल क्लिक किया और डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा माई पर्सनल डेटा थ्री का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अगर आपको इसमें और भी नाम टाइप करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके अपना नाम टाइप कर सकते हैं। ओके, नाम को टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे क्लोज बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका ये फाइल सेव हो जाएगा। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आप लोगों को टेबल ऑब्जेक्ट के सभी ऑप्शंस के बारे में बता दिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा टेबल ऑब्जेक्ट ऑप्शन जिसके बारे में मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को क्यूरी ऑब्जेक्ट ऑप्शन के बारे में बताऊंगा। ओके, तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.